Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Henry Vaughan की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है Peace. ये पोएम उनकी कलेक्शन Silex Scintillans में पब्लिश हुई थी। पोएम 20 लाइंस की है और इसे 5 क्वाट्रेन्स में बांटा जाता है जब इसे एक हिम की तरह यानी एक प्रेयर की तरह यूज़ किया जाता है। ये पोएम एक डिवाइन मेटाफिजिकल पोएम है। पोएम एक बहुत ही बेसिक मैसेज को बताती है कि Peace यानी शांति बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो अर्थ पर हो या हेवन में हो, और ये पूरी तरह डिपेंड करती है सिक्योरिटी पे। ये सिक्योरिटी ना केवल हमारी आत्मा की है बल्कि उन लोगों के लिए भी है जो गॉड पर विश्वास करते हैं, और इसके लिए गॉड हमेशा हमारे साथ रहते हैं, हमें बस उन पर विश्वास करना होगा। फ्रेंड्स, Henry Vaughan एक Welsh metaphysical poet, author, translator और फिजिशियन थे। उनका जन्म हुआ था 17 अप्रैल 1621 में और उनकी डेथ हुई थी 23 अप्रैल 1695 में। वो अपनी रिलीजियस पोइट्री की कलेक्शन Silex Scintillans जो 1650 में पब्लिश हुई थी उसके लिए बहुत ही फेमस हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। My soul there is a country, यानी मेरी आत्मा, मेरी सोल, वहाँ एक देश है, अफार बियॉन्ड द स्टार्स, उन तारों के पीछे, उनसे दूर। Where stands a winged sentry, जहाँ एक सेंट्री है, फौज है जो उड़ सकती है, और वो फौज किसकी है तो एंजल्स की और देवदूतों की। All skillful in the wars, और वो हर तरह की जंग के लिए तैयार हैं, स्किल्ड हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो कंट्री के बारे में डिस्कस किया जा रहा है वो और कुछ नहीं हेवन है, और हेवन में जो एंजल्स हैं वो एक तरह के वॉरियर्स हैं जो हर तरह की जंग को लड़ने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, स्किल्ड हैं। There above noise and danger, और वहाँ इन शोर और ख़तरों से दूर, sweet peace sits crowned with smiles, यानी वहाँ पर प्यारी सी शांति है, Peace है, जिसके सिर पर स्माइल्स का क्राउन है और वो वहाँ का राजा है। यानी यहाँ पर Peace को उस हेवन का किंग दिखाया गया है और जिसके क्राउन में सिर्फ स्माइल्स हैं, यानी मुस्कान है। And one born in a manger, और एक जो मैंगर में यानी नांद में जन्मा है। कमांड्स द ब्यूटियस फाइल्स, और वो उन खूबसूरत फ्लाइज को, एंजल्स को कमांड करता है, उन्हें ऑर्डर देता है। He is thy gracious friend, और वो तुम्हारा सच्चा दोस्त है, ग्रेशियस दोस्त है। ये किसके बारे में ही यूज़ हुआ है तो Peace के बारे में। Peace तुम्हारा सच्चा दोस्त है। And O my soul awake, और अब मेरी आत्मा मेरे सोल, जाग जाओ ये बात सुनो। Did in pure love descend to die here for thy sake. और वो केवल सच्चे प्यार के कारण जो उनके मन में तुम्हारे लिए थी, उसके लिए इस धरती पर उतरे और मरे। यहाँ पर फ्रेंड्स जीसस क्राइस्ट के बारे में बात हो रही है, किस तरह वो अर्थ पर जन्म लिया उन्होंने और ह्यूमंस के जितने भी सिन थे वो सब उन्होंने अपने ऊपर ले लिए और ह्यूमन बीइंग्स को सिन से फ्री कर दिया। यहाँ पर उन्हीं के बारे में बताया जा रहा है कि ये सब कुछ उन्होंने इसलिए किया क्योंकि वो सभी ह्यूमन बीइंग से बहुत प्यार करते हैं और इसीलिए वो एक ग्रेशियस फ्रेंड हैं, सच्चे दोस्त हैं। If thou canst get but thither, यानी अगर तुम वहाँ नहीं जा पाते हो, there grows the flower of peace, तो वहाँ उस Peace का, शांति का एक फूल खिलता है। और वो फूल कौन सा है? The rose that can not wither, यानी वो एक गुलाब का फूल है जो कभी नहीं मुरझाएगा। यहाँ पर रोज़ के फ्लावर को Peace का सिंबल माना जा रहा है। Thy fortress and thy ease, और वो उस गुलाब की तरह तुम्हारा किला और तुम्हारी सुरक्षा, ये दोनों भी कभी नहीं मुरझाएंगे, कभी ख़त्म नहीं होंगे, क्योंकि तुम अब स्माइल कर रहे हो, क्योंकि Peace तुम्हारे साथ है। Leave then thy foolish ranges, इसलिए अपनी इन बेकार सुरक्षा से बाहर आ जाओ। For none can thee secure, क्योंकि कुछ भी यानी कोई भी तुम्हें वो सुरक्षा नहीं दे पाएगा, तुम्हें सिक्योर नहीं रख पाएगा। But one who never changes, बल्कि बस एक ही जो कभी नहीं बदलेंगे, हमेशा एक समान रहेंगे, हमेशा तुमसे उतना ही प्यार करेंगे। Thy God thy life thy cure, तुम्हारे भगवान, तुम्हारी ज़िंदगी, तुम्हारा इलाज। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। पोएम बहुत ही सिंपल है और इसमें Peace को एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्टर बताया गया है ह्यूमन लाइफ में। ह्यूमंस के लाइफ में Peace बहुत इंपॉर्टेंट है और उनकी मौत के बाद भी वो चाहेंगे कि उन्हें Peace मिले, शांति मिले। और इस Peace का, इस शांति का सिर्फ एक ही रास्ता है जो गॉड के पास जाता है। वो ही Peace हैं, वो ही हमारी ज़िंदगी हैं और हमें उन्हीं की शरण में जाना है। मगर ये सब कुछ तभी होगा जब हमारे अंदर एक तरह की सिक्योरिटी होगी, कोई डर नहीं होगा, तभी हम सही तरीके से Peace को पा सकते हैं और यही इस पोयम में भी बताया गया है। तो फ्रेंड्स, ये थी Henry Vaughan की पोयम Peace.